अब कहता है ये वाला क्वेश्चन अच्छे से पढ़ो, वीडियो वीडियो पॉज करो और सॉल्व करने की कोशिश करो। देखो क्या प्रॉब्लम आ रहा है। कहता है थ्री वायर है, इसको मैं थोड़ा सा मैग्नीफाई कर देता हूँ। तीन वायर है हम हम लोग के पास, एक ये बोर्ड के ऐसे रखा हुआ है, तीनों वायर ऐसे रखा हुआ बोर्ड के, बोर्ड से आ, मतलब बोर्ड के अंदर से करंट आ रही है ऐसे, ठीक है, समझ रहे हो ना। डॉट का मतलब होता है एक दो तीन वायर है और बोर्ड के अंदर से ऐसे करंट आ रही है, एक वायर ऐसे है, एक वायर ऐसे है और एक वायर उसके नीचे है, ये वाला। तो तीन वायर है, बोर्ड के अंदर से करंट निकल के आ रही है, तो ज्योमेट्रिकली पैरेलल और सब में करंट की वैल्यू आई है। तो magnitude of the force per unit length on the middle wire B, एक वायर यहाँ है जो कि बोर्ड के अंदर से करंट आ रही है और इसमें भी बोर्ड के अंदर से करंट आ रही है और इसमें भी बोर्ड के अंदर से करंट आ रही है, तीन वायर है। तो जो बी वाले पे है, ये दोनों मिलके कितना फोर्स पर यूनिट लेंथ लगाएंगे हमें, आ रहा समझ में। तो ये किस टॉपिक का है, सबसे पहले टॉपिक सर्च करेंगे। ये आप पढ़े होंगे कि अगर एल लेंथ का कंडक्टर है, एल लेंथ के दो कंडक्टर हैं और दोनों में करंट सेम डायरेक्शन में है, तो वो जो फोर्स लगता है एक पे वो आता है mu naught two pi separation D I one I two और लेंथ एल। ये क्या है, ये एक अट्रैक्ट अट्रैक्शन फोर्स है, दो पैरेलल कंडक्टर है जिसमें करंट फ्लो हो रही है, ध्यान देना कंडक्टर है, ठीक है। तो कंडक्टर है तो वो एक्चुअली कंडक्टर अनचार्ज होता है, उस पर कोई चार्ज नहीं होता है, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। बट बहुत अच्छी कहानी है कि आप जाके सोचना कि अगर इन कंडक्टर के बजाय मैं एक इलेक्ट्रॉन ले लूं, एक इलेक्ट्रॉन को ऐसे छोड़ दूं और एक इलेक्ट्रॉन को ऐसे छोड़ दूं, दोनों एक ही डायरेक्शन में छोड़ दूं, तो इनमें अट्रैक्शन नहीं होता है, इनमें रिपल्सन होता है। अब क्यों होता है, कैसे होता है, आप सोचना। तो वो यहाँ से वो वाली चीज़ जो है, कंडक्टर है तो अनचार्ज बॉडी है और इनमें अट्रैक्शन होता है और उस अट्रैक्शन की value mu naught two pi separation, इनके बीच का सेपरेशन डी है और current I one I two और लेंथ, जितने लेंथ पे फोर्स लग रहा है। तो हमें पर यूनिट लेंथ निकालना है, तो पर यूनिट लेंथ के केस में ये जो फार्मूला बनेगा mu naught I one I two और divided by two pi D, ये वाली चीज़ हमें निकल के आएगी, mu naught I one I two two pi D, ये चीज़ हमें मिल के आएगी। तो ये हमें हर एक पे लगा देना इस पे। ऑब्वियसली देखो अगर यहाँ पे तीन कंडक्टर हैं जिनका सेपरेशन ऑलरेडी दिया हुआ है, सेपरेशन डी है और करंट की वैल्यू आई है, तो अब यहाँ से मैं आपको समझाऊं तो यहाँ पर जो पहला कंडक्टर है ये वाला, पहला कंडक्टर है ये, इससे दूसरा कंडक्टर है, इनमें अट्रैक्शन होगा और इस वाले पे देखो, इस वाले जो बी वाला है ये, इस वाले पे जो पहला वाला है वो एक अट्रैक्शन फोर्स इधर लगाएगा और उस फोर्स की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे वो आ जाएगी mu naught two pi D separation, और इसमें भी करंट, सब में करंट आई है तो आई स्क्वायर, और ये force acting per unit length, ये वाली चीज ये। अब जो दूसरा इसके नीचे, जो नीचे वाला कंडक्टर है इसके जस्ट नीचे है, उसमें भी बोर्ड के अंदर से करंट आ रही है, तो ये कंडक्टर इस वाले पे किधर अट्रैक्शन फोर्स लगाएगा, नीचे की डायरेक्शन में इधर लगाएगा, उसको मैं मान लेता हूँ वेक्टर एफ टू और इसको मैंने वेक्टर एफ वन। ऑब्वियसली ये दोनों 90 डिग्री पर एक दूसरे के इक्वल है, तो नेट जो फोर्स होगा वो इस वाले से 45 डिग्री पर नेट फोर्स इधर लगेगा। ऑब्वियसली इसकी भी वैल्यू कितनी हो जाएगी, force per unit length mu naught I का स्क्वायर टू पाई डी, ये वाली चीज, और ये भी। तो अब रिजल्टेंट, इन दोनों का रिजल्टेंट ले लोगे तो जो नेट फोर्स आ जाएगा इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो इसका स्क्वायर, इसका ऑब्वियसली 90 डिग्री पर दो वेक्टर होते हैं तो रूट टू टाइम्स अधिक होता है, mu naught I square divided by two pi D. Nine, ninety degree पे दो वेक्टर होते हैं तो इनका रिजल्टेंट आप पाइथागोरस थ्योरम से जैसे भी लेना ले लो, इतना ही आएगा। तो mu naught I two pi D square, मतलब अभी, अभी एक काम करते हैं, इसको रेशनलाइज कर देते हैं, इतना कोई मैच नहीं कर रहा, तो रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ये वाला टू ने टू को ख़त्म कर दिया, तो ये आ जाएगा म्यू नॉट आई का square divided by two pi D root. तो ऑब्वियसली सी ऑप्शन इसका मैच कर रहा है। चलो।